ना चार ना पांच हर छे महीने में होता है इस देश में राश्ट्र अध्यक्ष का चुनाओ 778 सालों से चुने जा रही है शीर्ष नेटा इस देश में स्थापत है दुनिया का सबसे पुराना लोगतल इस देश ने दी थी दुनिया भर में जिन देशों में लोकतंत्र बहाल है उन देशों में प्रधान मंत्री और राश्ट्र पती के लिए चुनाओ 4 साल, 5 साल या 6 सालों में एक बार होता है लेकिन एक देश ऐसा भी है जहां राश्ट्र अधिश का चुनाओ हर 6 महीने में होता है नमस्कार में उची पांडी और आप देख रहे हैं दुनिया दर्बाग अज हम आपको एक ऐसी देश के बारे में बताएंगे जहां दुनिया का सबसे पुराना लोगतंत्र स्थापित है और वहां हर 6 महीने के भीतर ही राश्ट्र अधिश का चुनाओ होता है यह देश है योरॉप का सैन मेरिनो जहां हर 6 महीने में ही चुनाओ होती है यहां दो राश्ट्र देश चुने जाते हैं जने कैप्टन रिजेंट कहा जाता है बतादे कि कैप्टन रिजेंट के चुनाओ में जनरल काउंसल के सदस्थी वोट डालते हैं जिनकी संख्या कुल 60 होती है सैन मेरिनो जो दुनिया का सबसे पूराना लोगतांत्रिक देश माना जाता है इस देश की आबादी करीब 34,000 है पहली बार यहां कैप्टन रिजेंट का चुनाओ सन 1243 में हुआ था जिसके बाद से 788 सालों से देश में राष्ट्र अध्यक्ष के चुनाओ हर 6 महीने में एक बार होती है यहां की संसद को अरेंगो कहा जाता है इस देश में सम्विधान संसोला सो में लागू हुआ था तब से इस देश में यही चुनाओी प्रकृडिया अपना ही जा रही है इसमें हर 6 महीने में राष्ट्र अध्यक्ष के चुनाओ होती है और उपक्षी नेता को देश के शीर्श नेता के रूप में चुना जाता है इस देश की संसद अरेंगों के सदस्यों का चुनाओ प्रत्यक्ष रूप से होता है जहां हर 5 सालों में सदस्यों का चुनाओ किया जाता है पहले इस देश में राष्ट्र अध्यक्ष की चुनाओी प्रकृविया बहुत अनोखी थी जिन में कैप्टेन रिजेंट के चुनाओं के समय संसस सदस्यों का चुनाओं देश के हर परिवार के मुख्या करते थे सेन मेरेनो दुनिया के सबसे छोटे देशों में गिना जाता है इस देश का शेत्रफल केवल 61 वर्ग किलोमेटर का है इस देश की सीमा इटली की सीमा के साथ लगती है इस कारण पर उसी होने के चलते यहां इतावली भाशा ही बोली जाती है दुति विश्व युद के दौरान इस देश ने इटली की मदद करने में बहुत बड़ी भूमिका निभाई थी इस देश में लाखों लोगों को रहने के लिए अपने देश में शरन दी थी इस देश में मॉंटर गार्डिनो और सेरा वेले जैसे शहर शामिल है 2009 तक इस देश को टेक्स हेवन कंट्री के नाम से जाना जाता था यानि जहां टेक्स दूसरे देशों के तुलना में बहुत कम लगता हो या नहीं भी लगता हो लेकिन इसी साल से इन मरीनों ने आर्थिक पारदर्शिता के नियम को अपनाया जिसके बाद ये टेक्स हेवन के ग्रेय लिस्ट से बाहर हो गया ये धी मुख्य कबर अब रुख करते हैं दिन के सुर्कियों की ओर पहली सुर्की कभी प्ले बॉई की पहचान रखने वाले पाकिस्तान के प्रधान मंत्री इमरान खान ने कुछ दिनों पहले महिलाओं के कम कपडों को रेप के लिए जिम्मेदार बताया था जिसके बाद से ही खुद पाकिस्तान के लोग अपने प्रधान मंत्री इमरान खान की पुरारी फोटरों को सोशल मीडिया पर पोस्ट करके उनकी छोटी सोच को दिखा रही है इन तस्फीरों में इमरान खान बेहत कम कपडों में महिलाओं के साथ पाटी करते घूमते जरा नहीं है जो बहुत तेजी से अब सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है दूसरी सुर्खी असली आयोध्या नेपाल में बदाने वाले नेपाली प्रुदहन मंत्री केपी शर्मा ओली ने एक अजीबो गरीब दावा किया है कि योग नेपाल जन्मा है कि नेपाल में योग तब शुरू हुआ था जब भारत था ही नहीं ओली ने ये बयान अपने आवास पर अंदराश्ट्री योग द्रवस पर एक कारेक्रम को संबोधत करके हुए दिया है। तीसरी सुर्खी, अफगानिस्तान में बढ़ते हिंसा को देखते हुए चीन ने अपने नागरिकों को फॉरल अफगानिस्तान को छोड़ने का आदेश दिया है। अभी हाली में अफगान, सुरक्षाबलो तता तालिबान के बीच हिंसा और अधिक भड़क गई थी। और आतंगवादियों ने देश के कई नए जिलों पर कबजा कर लिया। अंतियम सुरकी, विश्वस्वास्त संग्टन का कहना है कि COVID-19, कोरोना वाइरस, वैक्सीन डेल्टा वैरियन के खिलाफ कम असरदार पाई जा रही है। हलाकि ये मौत के खत्रे और गमभीर बिमारी से बचा सकती है। डबलोचे के महमारे विशेशग्यों का कहना है कि कई म्यूटेशन होने की वज़ा से वैक्सीन का कोरोना वाइरस के खिलाफ असरद कम हो सकता है। इस रिपोर्ट में फिलार के इतना ही अन्रे अन्तराश्ट्री खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहे हैं ये दुनिया दर्बाद धुनिवाद।